उत्तर प्रदेश राजस्व लेकपाल के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर छटवा होगा। शुरू करते हैं क्वेस्टेन पहला क्वेस्टेन है कि राम धीरे धीरे पड़ता है। इस वाक्य में जो धीरे धीरे सब्द है ये क्या है। संग्या है, सरोनाम है, विसेसड है या फिर क्रिया विसेसड है अब अगर आप देखेंगे तो इस वाक्य में जो क्रिया है ये है पढ़ना लेकिन कैसे पढ़ना दीरे दीरे यानि कि जो क्रिया की विसेस्ता बता रहा है उसको हम क्या कहते हैं क्रिया विशेसर बोलते हैं चौपाई चंद के प्रती एक चरड में कितनी मात्रा होती हैं जब आप चंद पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको यही पढ़ा जाता है सोठा में क्या होगा चौपाई में क्या होगा तो यहाँ पर चौपाई में आप देख क्यों देंगों यहां पर देखें थी कौशन में देख लिए हैं कि निमिलखित में से कान सा बदे जन अर्प 2020 अर्प फाड़ और दो चीजे होते हैं अल्प पर उन बोलते हैं जिनको उच्शाड करने में बहुत कम मत्रा में हवा आपके मुझे से निकले माःपराण में हवा जादे निकलती है तो यहां पर जो अल्पराण होका यह हो जाएगा चो आप देखेंगे कि जो वर्ग होता है जो आपको को वर्ग टो वर्ग तो वर्ग बताया जाता है इसमें से पहला तीसरा और पांचवा पहला तीसरा और पांचवा क्या होता है अलप प्राण होता है तो अगर आपके वोल इतना ही याज रख लें तो आप अलप प्राण औ दूसरा और चौथा क्या होगा महाप्राण प्रत्य क्या होता है प्रत्य और उपसर्ग दो चीज़े होती हैं प्रत्य होता है जोकी सब्ड के अंत में लगता livelihood जोकी सब्ड के आगे लगता है लेकिन यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपके बिकल्ब दिए गये है यह होगा सब्दान्स यानिकि प्रत्य सब्द का एक अंस होता है छट्वे और सत्वे में आपको और समनार्थक सब्द का चेंड करना है जो कि थोड़ा सा अलग है ठीक है यहां पर है स्वर्ण अवाज और धुनी अब बताईए कि इन में से असमनार्थक कौन है मतलब तीन सब्सक्राइब अलग है यहां पर शुछ का सीवळापस सउयोगा अब यहां बताईए जन्म, उग्ना, म्रिट्व, और उत्पादन बताहिए मतलब एक नया वस्तु है या फिर मेक्ति है यहां पर उग्ना का मतलब ही हुई है उत्सपादन का मतलब हुई है लेकिं में म्रि अभी क Pla ver अम मैं इसको आम कहोते हैं नोटिफिकेशन नुवा कोंशन है अigare इसमें से आपको बताना है कि तदभा कोन है पावन बानर पावण बंदर और परियक इसमें तदभा कौन सा तद्वव होता है जो कि हिंदी भासा का होता है तद्वव होता है जो कि संस्कृत भासा से हुबहु लिया गया है यहां पर देखिए यह तद्वव है यह भी तद्वव है लेकिन आपका से उतर होगा बंदर यह एक तद्वव है निम्रिकित में से कृत वाच का वाक के गया आज टहलने चला जाए छात्रो द्वारा फुटवाल खेली जाती है तो यहां पर कृत्वाज पूछा है मतलब जिसमें करता प्रधान हो यहां पर आपका पहला वाला विकल्ब सही होगा जैसे इस तरह के क्वेशन अगर आप देखें मारा गया चला नहीं जाता उसको उ चिन है यह किस के लिए परियोग में ला जाता है यह बताईए यह वाला चिन तो यह ला जाता है तुलता सुचक के लिए मुझे किस प्रकार का सरवनाम है सरवनाम आप पढ़ते हैं उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष अन्यपुरुष तो मुझे क्या है अगर आपको मु यहाँ पर हम थोड़ी थोड़ी आपको जानकारी देते चल रहे हैं और थोड़ी इसलिए ताकि वीडियो भी बड़ी ना हो यहाँ पर अगला कोशन है कि निम्लिकित में से कौन सा सब्द गणेश का प्रेवाची नहीं है जैसे गणेश जी को हम लंबोधर बोलते हैं जिनका लंबा पेटो बिनायक भी बोलते हैं तो यहाँ पर अपको बताना है कि कौन सा सब्द उनका प्रेवाची नहीं है दो चीजे हमने आपको बता दिया इनको एक दंत भी बोला जाता है और पूछा गया है कि प्रेवाची नहीं है यानि क्यों जाएगा धनत आगे बढ़ते ह हैं और यह है 14 नंबर यहाँपर सू सिच्छित में आपको बताना एक उपसर्ग क्या है उपसर्ग वो होते हैं जो कि किसी भी सब्द के आगे लग करके उसका अर्थ बदल देते हैं ठीक है तो यहाँ पर बताईए सू सिच्छित में होगा अचा मतलब इस वह क्या मतलब हो की हो जायेगा या फिर आपने कडी मेनत से पढ़ाई की अथा आपका सेलेक्शन हो जाएगा अता मतलब क्या इसलिए ठीक है यानि कि आपका जो रिजल्ट है यह यानि कि आपका सहीध्तर हो जाएगा परडामता ठीक है किसी वर्ड का उचाड़ स्थान कंठ तालू है किसका इनमें से आपको बताना है, कंट और तालू, देखिए, कंट और तालू और कंट और ओष्ट, ये कई बाल पूछा जाते हैं, तो अगर आपसे कंट और तालू पूछा जाए, जैसे कि इसमें पूछा गया है, तो आपका उत्तर होना चाहिए, A और I, अब यहाँ देखिए, आपका बिकल्ब से हो जाएगा आपसा नमबर B लेकिन अगर आपसे ये पूछ ले कि कंट और रोष्ट बताईए तो कंट और रोष्ट में होता है O O और A दो वर्डो के मेल से होने वाले बिकार या फिर परिवर्तन को क्या गाते हैं दो वर्डो का मेल यहीं पर अगर दो सब्दो का मेल पूछा गया होता तब आपका उत्तर अलग होता लेकिन दो वर्डो में क्या होगा संदी होगा दो सब्दो में क्या होता है समास होता है बढ़ते हैं आगे और यह 18 नमबर की रोष्ट रष्ट का यह होता है क्रोद ठीक है बीर का स्थाइब हो क्या होगा यह आप हमें पताएंगे कमेंट करके उस्ताफ़ी से लंबे थे देवदार दू-चार खड़े इसमें अलंकार कौन सा है कहा गया है कि एक टपस्वी था और उसी के समान थे देवदार के जो ब्रिच थे अब आप पढ़े होंगे कि देवदार का ब्रिच काफी बड़ा होता है लेकिन यहां पर कहा गया है कि तपस्वी से मतलब तपस्वी के समान तो यहां पर देखिए प्रतीप अलंकार होगा अब प्रतीप अलंकार क्या होता है तो प्रतीप अलंकार का मतलब यह होता है उल्टा काने काने का इस वाकर में कारक आपको पताना है आपको पता है की कारक पहले 6 होते थे लेकिन फिलहाल इनकी संक्या 8 मानी जाती है और यहां पर कहा गया है कि छठ से 8 गिरी तो यहां पर से वाले को आपको पता चल जाना चाहिए कि यह होगा अपादान वैसे तो से से ही करण होता है और से से ही अपादान होता है लेकिन करण में यह साथ होता है लेकिन अपादान में अलग होता है एक अनार सो बिमार यह एक क्या है मुआबरा है कि लोकोक्ति है तो यह है एक लोकोक्ति अब अगर आप इस वीडियो को लाइब होने के बाद देख रहे हैं तो भी आप अपने उत्तर कमेंट करके बता सकते हैं आप अपने क्वेश्चों को काउंट कर सकते हैं ताकि वीडियो के लाच्ट में बता सकें कि आपने कितना स्कूर किया यहां पर उच्छवास का संदी बीच नार्मल समास पढ़ते हैं समास के छे प्रकर उनमें ये नहीं है आपके बता दें उसके ठोड़ा ये डीप में question पूचा गया तो यहाँ परागए unto तदपुरुस हमास तदपुरुस में आप के वाल आठी पढ़ते हैं यहाँ पर देख सकते हैं लेकिन सही उत्तर होगा कि अगर विद्यार्थी आधर स्वाधी होंगे तो देश का बविस्य उज्वल होगा निर्मल का विलोम आपको बताना है दिये गए विकल्पों में से इंग्लिस का इसमें नहीं पूछा जाएगा लेकिन अगर आप देखें हिंदी के तो हिंदी के 25 क्वेशन पूछे जाएंगे तो यहां पर निर्मल का विलोम होता है मलिद अब यहां पर हमने मैच के 25 क्वेशनों को छोड़ दिया है उनकी वीडियो अलग से अपलोड है प्ल गांधी जी नेता नहीं थे ठिक है तो यह सवदेशी आंदोलन सवदेशी आंदोलन के अलावा अगर आप देखेंगे भारत्योय आंदोलन सविनय वग्या अनदोलन तो इन सब में गांदी जी नेते तो भूमिका में थे कई पर आप से पूछा जाता है कि स्वदेशी अंदोलन कब हुआ तो ये था 1905 में और गांदी जी इसमें इसले नहीं थे क्योंकि ये थे साउथ अफरिका अगला कोश्चन है कि किसकी भी फलता के करण स्वराज पार्टी बनाए ग गलाइकोजेन सेल्लोज प्रोटीन या फिर भता बताए लाएं 169 और आपका सईत्तर होगा से लय पकर बारा जो संसत की लोग समीआती होती है इसमें कुल लोग होते हैं साम लोग इसमें लिये जाते हैं राय सभा से शाबर यहां पर नहीं पूचा गया है कि बता classify कि इसमें इसकी निवत्वतिस कौन करता है यह लोग सभा के अधक्स के यह हो जाएगा विशाखा पट्टनम आगे बढ़ते हैं और यह है संतावन नंबर कि राष्टी आए किस से निर्मित होती है तो राष्टी आए निकाले जाती है अरताल तो यह किस चीज से निकाले जाती है यह आप से इस क्वेशन हो पूछा गया है धन उत्पादक से बिलक संदाती है तो और इसके अलावा अगर आप इसके बाकी के पार्टों को देखना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें या फिर आप पहला कमेंट बॉक्स भी चेक कर सकते हैं क्वेस्टन है कि हाली में जो बिजिटन इंडिया के एक पूल के मुताबिक 50 व जो कि इस समय इंडिया के देखेंगे तो हेड कोच है अगला कोशन है कि भारतिय प्राइदीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है सबसे लंबी नदी देखें यहाँ पर कुल मिलाकर दरबिड को 52% लोग ओट किये थे और जो सचीन तेंदूल करते हैं उनको 48% लोग तो यह भी आप जानिए इस वाले कोशन का बता रहे हैं भारतिय प्राजेब की सबसे लंबी नदी पूछा गया है तो इसके लिए जो आ नासिक से इसके उत्ति होती है अगला कोशन है कि नोजवान भारत सबाग किस ने स्थापित किया था नोजवान भारत सबाग कि अस्था अब यहाँ पर आपको बताना है RAF का फूल पारम आप सुने होंगे न्यूज में कि यहाँ पर इस तरह का हो गया और वहाँ पर RAF लगाई गई है ठीक है जहाँ पर इस तरह जादे भयावा हो जाती है तो कंट्रोल करने के लिए RAF को लगाया जाता है तो RAF का फूल होता है Rapid Action Force 63 नमबर है कि किस बैंक ने हाली में जीवन वीमा उत्पादों की पेसकस के लिए बजाज आलियांस के साथ समझाता किया है जीवन वीमा के लिए यह किया गया है करूर वैस बैंक के द्वारा डाइनोमो आप देखे होंगे डाइनोमो जो कि बिजली निकालता है तो वह कर जो गतिसील बस्तू होती है उसके चलते उसमें से निकलती है electricity यानि कि क्या करता है यह यांत्रिक उर्जा को बेद्वत उर्जा में बदल देता है उसी तरह कि आपके माइक क्या करता है तो यह आपके जो ध्वनी उर्जा होती है उसको इलेक्ट्रिक उर्जा में बदल दे तो इस तरह कोशन आपसे परिच्छा में पूछे जाते रहते हैं भारत की प्रमुख बाड़ीजिक फसले बताएं यह कपास तिलहन जूट और गन्ना चाचट नमबर देखते हैं कि अभी अभी किस बैंक ने इस्टा क्लिक बचत खाता लांच किया है इस्टा क्लिक बचत खा यह है बैंक आप बड़ावदा भारती सिविल सेवा में अहरता प्राप्त प्रथम भारतीय कौन थे सिविल सेवदावा में सबसे पहले कौन चुनी गए यह क्वेश्चन तो आपने पढ़ाई होगा बहुत बार पूछा जाता है उतना महत्रपुंड भी है और निका नाम ह सतंद्र नाथ टेगोर ठीक है तो यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है सतंद्र टेगोर को अगर आप देखेंगे तो यह अठारा सो तिरपन में थे बाद में अगर पूछा जाए कि दूसरा बेक्टी कौन था तो सुरेंद्र नाथ मनर जी पहले सतंद्र टेगोर दूसरे सुरेदनात बनार जी भारत के अस्तला क्रतिक मानचित्र में निम्न में से कौन सा संगठन बनाता है बताए यह बनाता है भारतिये सर्वेच्छड बिभाग देखें अगर आप यह देखेंगे कि प्रैक्टिस सेट से मैक्समुम बेनिफिट आपको कैसे होगा तो प् इन बात एक बार और देखना है अगर आप तीन से चार बार देख लेते हैं परिच्छा से पंदर दिन पहले तो यह कोईस्टन अगर आपसे परिच्छा में पूछा गया हूँ बहुत तो आप कोई गलती नहीं करेंगे स्वतंत्त्ता की पूरों संध्याप और निम्लिखि रहेगा क्योंकि यह बदलते रहते हैं तो इसे हम छोड़ देते हैं यह करेंट का क्वेश्चन है सेलूलोज भित्ति किसके सेलों में पाए जाती है बताएं यह पाए जाती है पोधुक हरित करांति किस वर्स सुरू की गई हरित करांति की बात करेंगे तो इसमें पराजित किया गया था मतलब से लुकस निकोटर को निकेटर को किसने पराजित किया था यह आपको बताना है देखे चंदकुप्त से पहले की बात है और चंदकुप्त मौर जिस समय यहां पर रूल कर रहा था उस समय आया था सिकंदर और सिकंदर तो यहां से वापस चला गय लेकिन उसका जो एक सेनापती टाइप का था सेलुकस निकोटर यह यहां पे रहा गया बाद में चंदगूत मौर ने इसको भी हरा दिया पुर्वी तटी महिदान का एक अन्यनाम क्या है मतलब पुर्वी तटी महिदान को आप किसी अन्यनाम से बोलना चाहे तो आप कहते हैं इसको कोरो मंडल टट बारत में प्रतियच लोक तंतर का उधारण क्या है प्रतियच लोक तंतर जैसे अगर राश्पती को देखेंगे त कितनी पर्सेंटेज भारती जनसंख्या की आजीव का प्राथमिक स्त्रोत पर क्रिसी है क्रिसी पर कितने लोगा दा रहेते हैं यह पूछा गया दोट–वारत के अनुसार कितने पर्सेंट लोग ग्रामिड शेतरों में रहते हैं भारत गाओं का देश है और यहां पर भी रहते हैं प्रधान मंत्रे क्रिसी सिचाई होजना में भारत सरकार के द्वारा कितनी रासी दी जाती है निवेस की गई थी पूचा गया है तो यह होती है लगवग पचास जार करोड निमलिकेट में से किसको छोड़ करके सभी खरेब की पसले हैं मतलब कि आप रभी की तो चलिए आप बताईए कि छेटरफल के अदार पर यूपी का सबसे बड़ा जीला कौन सा है यह बताईएगा कमेंट करके उत्तर प्रदेश के द्वारा इड़कम नामक एक नया प्रेट फारम किस उद्देश के लिए सुरू किया गया था इड़कम बताएं यह आपके भ करता है कि आपने कोई प्रतिबंद दवा ना ली हो और यह भू प्राठची चौत्री किसानों को लाब पहुचाने के लिए प्रधानमंतरी किस बीमा योजना की सुरुवात की गई है अभी आपने देखा और यह किसान निधी प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना खरीब फसलों के लिए किस तरह के मौसम की जरुवत होती है जैसे आप देखेंगे खरीब फसल भारत में यह जून जुलाई के आसपास बोई जाती है तो जून जुलाई में आपका मौसम कैसा होता है बस आप इसी से बता सकते हैं और यह होता है गर्म और नम बारिश सुरू हो जाती है उत्तर प्रदेश में योगी आधितनात ने केंद्रिय मानो संसाधन विकास मंत्राले के साथ मिल करके उत्तर प्रदेश में किसमे सुधार करने के लिए मतपूर धाचा विक्सित करने का कदम उठाया है सिच्छा बिद्याले में आगे बढ़ते हैं और यह 86 नंबर और इसमें बताना है कि बन विभाग के सरड़ेच्छड के मुताबिक भारत का वास्तिविक बन कभार भावगोलिक छेत्र का लगवग कितना है पूरे भारत में कितने परसेंट पर के बन नहीं बन है यह आपको बताना है बताया तो अगर आप देखेंगे तो यह है लगवग लगवग एकईस परसेंट ठीक है एकईस दस्मलो कुछ होगा लगिनेगर एकईस है तो आप इसको ट्रिक कर सकते हैं जोत बही में कुल कितने परने होते हैं यह क्वेश्चन का पिसांदार है जोत बही में यह आपके ग्राम समाज के लिए बेहत महतपूल कोष्चन है और आपके से उत्तर होगा 16 ग्रामेट शेतरों में बिगलांगों के लिए 1986 में कौन सी योजना चलाई गई थी ऐसे कोष्चन में पूछे जाएंगे यह जी शंगं योजना उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब लाओ की गई कम से कम पुरानी है 20 सल योजना बताईए यह है दोजार तेन से बरतमान में क्रिसी मंत्रे का होना है इसका हम उत्तर नहीं बता रहे हैं आप कमेंट करके बताईएगा क्योंकि 2022 में चुना दो जुदाईगे यह है मोल्ड बोर्ड हल और म्रिदा खुदाल अगला और बानमे नमर के कोश्चन है कि सिचाई में जल प्रयोक की कुसल मित्र बेता के अनुशार कौन से प्रडाली से इसका रहे हैं मतलब कि अगर आप सिचाई करना चाहते हैं तो किसमें अधिक से अधि प्रडाली इसके बाद छिटका वाले के नमबर आता है मित्टी का कटाव सबसे अधिक किस प्रकार की मित्टी में होता है मित्टी का कटा होता है कई तरीके से पानी से भी होता है हवा से होता है ठीक है तो यहाँ पर अगर आप देखिएंगे तो सिल्टी में भी होता है दो प्रदेश में प्रचलित धरातल माप में से कौन सही नहीं है यहां पर देखिए अगर आप देखेंगे इस क्वेस्टन में तो कुल मिलाकर के बीघा वाला सिस्टम हम लोग के तरफ दिखता है और अगर इसमें से पूछा जाए गलत तो यह होगा और अपसंपर बीस विश्वासी बरापर दस विश्था नहीं एक विश्था होता है और वार्शिक करम और वार्षांतर फसल उगाने की वेवस्ता को क्या कहते हैं जैसे कि फसल को बदल बदल किरके उगाना इस सिस्टम को अब क्या कहते हैं यह आप से इसमें पूछा गया और यह है फसल रोपड अनुकरम किस राज ने स्टाटप फंड को लांच किया है स्टाटप फंड यूपी ने यूपी सरकार को आए का सबसे बड़ा भाग कहां से मिलता है जैसे सरकार किया आए कहां से होती है खास करके करम यूपी के बात करें तो यह होता है समान बैपार से अगला और 99 नंबर है कि कुल आगम प्राप्तियों में लगबग 55% कहां से मिलता है 55% यह मिलता है बैपार से अभी आपने देखा पिछले कोईशन कि भाइजाता है अगर आप देखेंगे तो पुर्वी मैदान में में भी पच्छनी में यानी की आपका सहिरी तर होगा यह सभी मद्य में भी उस्दक्डिक भंदिये सुस्क पंडा पाद्य बन तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही यहां पर हमने 75 कोशन को कबर किया है आपका इसकूर कितना है आप कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो अगर पसंद आती है तो इसे लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थेंग यो